ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात्।
CityliveDialogues में मैं अशोक राही आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे विशेष मेहमान हैं Charles Thomson. CityliveDialogues में मैं अशोक राही सबसे पहले तो अपनी कैप उतारता हूं। ओह सॉरी, कैप नहीं टोपी, क्योंकि आज हम जिस व्यक्तित्व के साथ बैठे हुए हैं Charles Thomson, उनको अंग्रेजी शब्दों से एलर्जी, ओ फिर सॉरी, घृणा है। वो चाहते हैं कि हम सिर्फ शुद्ध विशुद्ध Hindi में बात करें। Charles Thomson एक ऑस्ट्रेलियाई निवासी हैं और बरसों से यहाँ रह रहे हैं और अब तो ये समझ लिए लीजिए कि वो हिंदुस्तान के नागरिक बन चुके हैं। तो आइए सबसे पहले हम उनसे बात करते हैं और उनका स्वागत करते हैं। चार्ल्स, आपका स्वागत है CityliveDialogues में।
राम राम सा, नमस्ते, सलाम। और हम लोग कहाँ पर है? हम लोग Jaipur में है, राजस्थान। बहुत सुंदर जगह है। कभी मौका मिला, आप हिंदुस्तानी है और राजस्थान नहीं घुमा तो ये उसको चंबू रंग है ना शहर, चंबू रंग का शहर है, एक बार जरूर आना। मैं तो कई बार आ चुका है, जब भी निमंत्रण मिलता है मैं तो Jaipur आ जाता है।
Charles Rajasthan international film festival में पार्टिसिपेट करने के लिए, भाग लेने के लिए Jaipur आए हैं और हम उनसे Jaipur के एक खान पान गृह के अंदर बातचीत कर रहे हैं। तो आप चार्ल्स, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपका हिंदुस्तान में, भारत में कैसे आना हुआ?
और ये तो लंबा कहानी है, संक्षिप्त में मैं कई यूट्यूब में भी ये जवाब दे चुका है। मैं पहले आया था दिसंबर चौहत्तर, जब मुझे लगता है ज़्यादा लोग जो इसको देख रहा है ना उसका जन्म भी नहीं हुआ, तो मैं ज़्यादा हिंदुस्तानी से पहले भी पहुंच गया इस देश में। दिसंबर चौहत्तर में रहा ग्यारह साल, और वो भी कहाँ? बिहार। उस समय बिहार और झारखंड एक ही प्रदेश था, वो भी गंगा किनारे मुंगेर, और वो एक छोटा सा योग संस्थान है, वहाँ पर रहता था और वहाँ से घूम जाता था पूरे हिंदुस्तान।
बिहार की मुंगेर में योग संस्था छोटी सी संस्था नहीं है, वो विश्व प्रसिद्ध संस्था है। वहाँ से आपने योग सीखा और फिर भारतीय संस्कृति के प्रति आपका रुझान बढ़ा, तो आप ये बताइए कि भारतीय संस्कृति के बारे में आपके क्या विचार हैं?
सबसे पहले ये समझाना चाहते हैं आपको कि कोई भी विदेशी जितना ज़्यादा दिन यहाँ रहेगा, धीरे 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 यहाँ का संस्कृति उनको पकड़ जाता है, उनको मन, दिल और विचार बहुत अच्छा लगता है। और ये खाली आज का बात नहीं है, नाइनटीन फोर्टीज़ नाइनटीन फिफ्टीज़ का बात है। आज़ादी से पहले भी अगर आप देखेंगे, अंग्रेज लोग जो आता था ना, यहाँ का संस्कृति को बहुत बड़ा प्रेमी है, लेकिन कोई नेता का खेल है, ये सब हटाया। आजकल थोड़ा सा वो फिर जम रहा है ना।
दोस्तों, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि चार्ल्स हैं वो मराठी फिल्मों में बहुत बड़ी हैसियत पा चुके हैं और एक तरह से मराठी फिल्मों के शाहरुख खान हैं। <laughs> क्यों, मैंने गलत कहा?
आ, बिल्कुल, मैं एक छोटा सा कलाकार हूँ, थोड़ा सा काम किया है, दो तीन टीवी सीरीज में काम किया जिसमें मुझे डायलॉग नहीं था, बस खड़ा रहा कोई गोरा अंग्रेज। लेकिन एक मराठी फिल्म का था उन्नीस सौ नौ, जिस सही कहानी था, आ, जिला अधिकारी जैक्सन बन गया था। और वो जो जिला अधिकारी जैक्सन वो एक अंग्रेज है, शायद उनका जन्म भी हुआ था हिंदुस्तान में, लेकिन वो खुद पंडित लोग को बोलता है कि मेरे पिछले जीवन में मैं पंडित था, इसलिए मुझे संस्कृत, मराठी, Hindi और मराठी आता है।
<laughs> क्या बात है। चार्ल्स, आप ये बताइए कि जो भारतीय फिल्में हैं आप देखते हैं, चूंकि उससे जुड़े हुए हैं, तो भारतीय फिल्मों के बारे में आपका क्या नजरिया है?
देखिए, अभी हम लोग एक नया नया समय पर पहुंच गया है। क्यों? एक तो ठीक है, बॉलीवुड बड़ा बड़ा फिल्म्स होता है और जब बच्चे लोग से मिलता है हमेशा बोलता है हीरोइन और हीरो कौन है, लेकिन उसका अलावा जो मतलब पहुंचाने के लिए जो सूचना जैसे प्लेटफॉर्म्स है वो बहुत जल्दी से बढ़ रहा है, इतना जल्दी से बढ़ रहा है कि जैसे उम्र बढ़ता जाता है उनको कम समझ में जाता है। जैसे यूट्यूब है, नेटफ्लिक्स है, अमेजॉन प्राइम है, तो अभी बहुत जल्दी से बढ़ रहा है। इसमें कुछ नुकसान है, उसमें कुछ खुशी का बात है। खुशी का बात यह है कि अगर आप भोजपुरी या राजस्थानी चाहे तमिल, जो भी आपका भाषा है, मैथिली, अंग भाषा जो भी है, आप एक अच्छा फ़ोन ले सकता है, स्मार्टफोन, और एकदम कम खर्चा में कुछ कंटेंट बना सकता है और वेब में डाल सकता है और लोग देखेगा। अब कमाल का बात है कि भोजपुरी में स्पूफ बनाया टाइटैनिक, उसको बीस मिलियन, बीस मिलियन मतलब आपका आ, दो करोड़ ना, दो करोड़ लोग देख चुका है। अरे अजीब अजीब चीज़। और आ, आ, अभी क्या है ना, ये सब छोटे छोटे जो भाषा है पूरे देश में, उनको मौका मिल रहा है फिर जीतने के लिए।
क्या बात है, छोटी छोटी भाषाओं को मौका मिल रहा है कि वो अपने आप को एक तरह से पूरे विश्व में विस्तार दे सके। चार्ल्स, भारतीय संगीत के बारे में आपके क्या विचार हैं?
देखिए, सुनने में तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। बचपन में मैं सितार सीख रहा था, और वो भी पर्थ Austrelya में। लेकिन एक पुस्तक में पढ़ा था, वो आ, एक बहुत अच्छा आ, सितार प्लेयर था जो अब इस दुनिया में नहीं है, अभी उनका नाम अभी मेरे मन से हट रहा है। वो लिखा है कि सात साल लगता है सितार सीखने में और सात दिन लगता है उसको भूलने में, <laughs> अगर आप अभ्यास नहीं कर रहे हैं ना तो तो इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया।
क्या बात।
लेकिन हाँ, मैं भजन गाना, अच्छा आपको मालूम है, मैं तो देखिए ये सब जितना विदेशी आता है ना, सब आसन प्राणायाम ध्यान करता है। आजकल मैंने क्या देखा यूट्यूब में, उसमें एल्गोरिथम्स है, हम बटन दबाते हैं शिव स्तोत्रम, तो बिना मुझे हाथ लगा करके सवेरे जब अपना अभ्यास करें ना, शिव स्तोत्रम आता है, आ, आ, ये आ, आ, गणेश जी का, हनुमान जी का, अपने आप से आ रहा है और आप सुन रहा है। मतलब हर एक व्यक्ति का हाथ में आपको जो भी संगीत सुनना चाहता है, राग सुनना चाहता है, आप पहुंच सकता है। तो मैं नहीं लगता कि मैं, मैं गाना वाला हूँ, लेकिन अभी एक म्यूज़िक स्टूडियो में एक दो छोटे सा गाना गाया था, तो ये लोग उसका आ, आ, वीडियो बना करके करने वाला है, तो चलो। लेकिन हिंदुस्तान का संगीत कोई भी सुनेगा मज़ा आता है। अच्छा, इसमें एक अजीब बात है, आप लोग को मालूम है विदेशों में अगर आप जिम जाएंगे वहाँ कौन सा संगीत बजाता है, आपको कोई अंदाज है?
हाँ, कौन सा बजाते हैं?
पंजाबी। विदेशी को समझ में नहीं आता है, बस सुन करके खुश हो जाता है। लेकिन यहाँ क्या पागल हो गए, जिम जाकर कि जस्टिन बीबर का गाना लगाता है।
बीट सुनते।
ये कौन सा दुनिया में पहुंच गए हम लोग?
चार्ल्स, कुछ भारतीय रंगमंच भी आपने देखा है, थिएटर देखा है?
हाँ देखिए, मैं थिएटर नहीं आता है, लेकिन पता नहीं ये क्या कृपा हमको भगवान से मिला है, जो बड़ा बड़ा आर्टिस्ट है ना, हमसे मिल करके खुश हो जाता है, बोलते हैं तुम जरूर आओ, पैसे भी नहीं देना, मैं टिकट देगा। तो विक्रम गोखले जो मराठी सिनेमा Hindi में भी काम करते हैं और थिएटर बहुत, दो तीन बार हमको बुलाया और मैं बैठ करके, और थिएटर होने से पहले दस पंद्रह मिनट हमसे बैठ करके Hindi में समझाया कि अब क्या होने वाला है। और मराठी थिएटर आप देखेंगे कमाल है। एक छोटा सा चीज़ हम बतलाते आपको, एक बात गो, विक्रम गोखले को देख रहा था, तो जब उनका होता है ना, अंग्रेजी में बोलते हैं पिन ड्रॉप साइलेंस, इसका मतलब है एक भी व्यक्ति आवाज नहीं कर रहा है, क्योंकि उन लोगों को इतना मतलब उनको प्रेम है जब कर रहा है। एक आदमी का मोबाइल फोन बजने लगा, उसका पत्नी इतना जोर से उसको मारा। <laughs> कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ, हिंद अच्छा Hindi में मैं, मैं कभी कभी थोड़ा सा भी मदद किया है थिएटर में, और आ, लोग बुलाया था यहाँ से, मैं कोई एक्टर्स को मिला था तो बॉम्बे आया, बोलते चलो मेरा थिएटर देखे, अरे बहुत मन लगा, बहुत अच्छा लगा।
Charles Thomson, अगर आपको किसी Hindi फिल्म में हीरो यानी नायक का अभिनय करने को मिलेगा तो आप करेंगे?
मैं मिल चुका है और शूटिंग थोड़ा थोड़ा बाकी है। मैं उसका मतलब अभी जब तक वो पूरा शूटिंग ख़त्म नहीं होता है ज़्यादा नहीं बोल सकता है, इतना हम बोलेंगे। मैं दाढ़ी जीवन में कभी नहीं रखा, ये खाली फिल्म शूट के लिए, वो कॉमेडी है, उसमें गाय भी है, गौशाला भी है, हम भी है, एक अंग्रेज यहाँ आकर के प्यार हो जाते हैं एक लड़के के साथ, बस वही ऐसे वाला कहानी। वो हरिद्वार, ऋषिकेश, वृंदावन, मथुरा, ये सब जगह हम तो कभी सोचा नहीं कि हीरो को रोल मिलेंगे, और वो भी ऐसी जगह हरिद्वार, ऋषिकेश। हिंदुस्तान बच्चे वहाँ नहीं जाना, हमको वहाँ जाना में बहुत आनंद आता है। अरे बम बम बोले। <laughs>
सैर कर दुनिया की प्राणी, जिंदगानी फिर कहाँ, जिंदगानी भी रहे तो नौजवानी फिर कहाँ। दोस्तों, ये जो यायावरी है यानी घूमना फिरना, इधर जाना उधर जाना, ये माफ करना हमारी हिंदुस्तानी संस्कृति में बहुत पहले हुआ करती थी।
अरे वाह वाह वाह।
शंकराचार्य जैसे बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं जो सारी सारे देश में घूमे, लेकिन अब हमने इस आपाधापी की ज़िंदगी में दौड़ना फिरना, घूमना फिरना एक तरह से बंद सा कर दिया है। चार्ल्स से हम पूछेंगे कि उनको ये यायावरी यानी कि घूमने फिरने में कितना आनंद आता है।
अच्छा, इसमें हम आपको एक बहुत गुप्त बात बतलाता है। ये जितना जो बच्चे लोग जो बॉलीवुड नहीं देखता है, रीजनल भाषा का फिल्म्स नहीं देखता है और खाली हॉलीवुड देखता है, उन लोगों को बहुत गुप्त गुप्त बात बतलाएंगे। सबसे पहले जो सबसे बड़ा एक्टर्स है हॉलीवुड में, ये लोग कहाँ जाता है आपको मालूम है? बनारस और हरिद्वार, और चुप्पी से, और अपना कुछ बांध करके रखता है, किसी को मालूम नहीं, और वहाँ पर आशीर्वाद और आरती देखने के लिए और पूजा के लिए, और उनको बहुत आनंद आ जाता है, बहुत मज़ा आता है। दूसरा है, हम तो बिहार का प्रेमी है क्योंकि मेरा बचपन में बिहार है और मैं तो नाम रखा है बिहार, बी बी सी Hindi, हमको Biharilal डाल दिया, हमको बड़ा अच्छा लगता है। आपको मालूम है सारा बिहार बॉलीवुड जाता है, ठीक है, लेकिन सारा हॉलीवुड कहाँ जाता है? बोध गया, जूलिया रॉबर्ट्स, रिची, सब जाता है दलाई लामा से मिलने के लिए।
बोध गया।
तो ये हिंदुस्तान क्या देश है कि कहाँ से कहाँ से लोग, एक वो यहाँ देखता है वो छोड़ करके दूसरा जगह जाता है और बाहर का लोग कहाँ पहुँच जाता है। अच्छा, आपको मालूम है ऋषिकेश में आजकल क्या हो रहा है? सारा विदेशी आ रहा है आश्रम जाने के लिए, मंदिर जाने के लिए, आयुर्वेद सीखने के लिए, योगा, और हिंदुस्तानी बादशाह खाली व्हाइट वाटर राफ्टिंग।
उसको कोई आश्रम <laughs> मंदिर के अंदर में घुसना नहीं है। <laughs>
दोस्तों, भारत के बारे में, हिंदुस्तान के बारे में चार्ल्स कितनी बेबाकी से राय रखते हैं, और बेबाकी से राय इसलिए रखते हैं कि ये अब इनका देश है। चार्ल्स अब हमारे देश के, भारत के नागरिक हैं और इन्होंने नागरिकता यहाँ पे बड़े जुनून से प्राप्त की है। तो हम चार्ल्स एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं CityLIVE में, और आपसे बहुत इंटरेस्टिंग बात हुई और आपके व्यक्तित्व को देखकर तो आनंद आ गया।
तो बस हम एक चीज़ बोलना चाहते हैं, देखिए मैं अंग्रेजी के खिलाफ में नहीं बोल रहा है, ये हम स्पष्ट समझाना चाहता है, वो मेरा मातृभाषा है, लेकिन मैं ये बोल रहा है जो भाषा जब आप जन्म लेता है और पाँच छः साल से माँ पापा सुन लेता है, वो आपका मातृभाषा है। जब आप उसको बोलता है तो वही शब्द इस्तेमाल करो, बीच बीच में अंग्रेजी मत डालो। और आप लोग विश्वास नहीं करेगा, अंग्रेजी हिंदुस्तान में बढ़ता जाता है और विदेशों में कम होता जा रहा है।
क्या बात है, thank you very much, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मैं <laughs> बोल गया देखिए, लेकिन आपने बहुत अच्छी बात कही है और ये
एक और बात कहना है आपको, देखिए ये क्या अंग्रेज का thank you बोल दिया, धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी, अरे बहुत शब्द है, अंग्रेज के शब्द मत इस्तेमाल करो। आप लोग हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तान भारत में रह रहा है, उर्दू बोलिए, Hindi बोलिए, मराठी बोलिए, तमिल बोलिए, ये अंग्रेज को हटाओ।
<laughs> क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद, नमस्कार।
शुक्रिया।